हेलो फ्रेंड्स, आज भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही अनोखी आसान सब्जी की रेसिपी, जिससे आप जब चाहे कोई सब्जी समझ ना आए तो आप इसे बना सकते हैं। सभी को यह सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने आधी कटोरी बेसन लिया है, इसे मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। अब इसमें दो चुटकी हींग डाल देंगे और इन सभी मसाले को बेसन में अच्छे से मिला लेंगे। मैंने सारे मसाले को अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका गाढ़ा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। और देखिए बैटर को मैंने इस तरह से गाढ़ा रखा है। अब हम इसे चार से पाँच मिनट तक फेंट लेंगे, जिससे बेसन अच्छे से फूल जाए। और चार से पाँच मिनट फेंटने के बाद देखिए इसका कलर लाइट हो गया है। तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। हम मिक्सर जार लेंगे, इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, इसे मैंने मोटा मोटा काट लिया है। साथ ही दो हरी मिर्च डाल देंगे और पाँच छः लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। अब इनको पीस लेंगे। ये देखिए मैंने इस तरह का पेस्ट तैयार कर लिया है। और साथ ही मैंने एक मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक काट लिया है। अब हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच सरसों का ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा चटकने के बाद अब इसमें प्याज, लहसुन, मिर्च का पेस्ट डाल देंगे और थोड़ी देर इनको भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक कि इनका कलर सुनहरा ना हो जाए, यानी कि इनका कच्चापन दूर ना हो जाए। ये देखिए इनका कलर हल्का सा सुनहरा हो गया है। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। अब इसको भी अच्छे से मिक्स करके सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। ये देखिए टमाटर भी हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें मसाले ऐड कर देंगे। आधी चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच नमक डाल देंगे और साथ ही आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। अब इन सभी मसाले को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए प्याज के साथ मसाले को मैंने दो मिनट भून लिया है। अब इसमें आधी कटोरी दही डाल देंगे। ये मैंने एकदम ताज़ा दही लिया है। अगर आपका दही ज़्यादा खट्टा है तो आप तीन से चार चम्मच डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम एकदम स्लो कर दी है और इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे हमारा दही फटे नहीं। अब इसे मीडियम आंच पर दो मिनट पकाएंगे और ये देखिए मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। अब इसे एक बार मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें डेढ़ गिलास पानी डाल देंगे। ज़रूरत पड़ेगा तो थोड़ा पानी हम बाद में डालेंगे। गैस की फ्लेम को हम लो से मीडियम रखेंगे। अब एक इडली प्लेट लेंगे, इस कढ़ाई के ऊपर रख दिया है और सभी सांचे को ऑयल से ग्रीस कर लिया है। और अब बेसन का घोल लेंगे, एक एक चम्मच इसके अंदर डालेंगे। और फ्रेंड्स, इडली स्टैंड की जगह आप अप्पे पैन भी ले सकते हो। इस तरह से सब्ज़ी जल्दी बन जाती है। और देखिए, इसे पूरा मत भरिए, थोड़ा खाली रखिएगा क्योंकि ये थोड़े फूलते हैं। अब हम इनको कवर करके चार से पाँच मिनट तक स्टीम कर लेंगे। और पाँच मिनट बाद देखिए थोड़े फूल गए हैं और ये देखिए अच्छे से सेट हो गया है और पक भी गया है। अब इसे निकाल कर ठंडा कर लेंगे। अगर आपकी ग्रेवी गाढ़ी हो गई है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। आप ग्रेवी अपने हिसाब से पतली या गाढ़ी रख सकते हैं। अब इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे, इससे सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इधर ये थोड़े ठंडे हो गए हैं। अब हम इनको पेन से निकाल लेंगे। और ये देखिए पेन से आसानी से निकल जाते हैं, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, एकदम सॉफ्ट जालीदार बना है। ग्रेवी इनके अंदर चली जाती है तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इधर ग्रेवी में उबाल भी अच्छे से आ रहा है तो इसमें हम ये बेसन की इडली डाल देंगे। और अब मसालों का फ्लेवर इनके अंदर आ जाए तो हम इनको कवर करके चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। और पाँच मिनट के बाद इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और देखिए हमारी बहुत ही स्वादिष्ट बेसन की अनोखी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है। इस सब्ज़ी को रोटी, पूरी, पराठे किसी के भी साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, जब घर में कोई सब्ज़ी न हो तो एक बार इस तरीके से besan ki sabji बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और फिर मिलती हूँ ऐसी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.